नमस्कार दोस्तों, मैं जिससे आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल सातक में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि diploma engineering के जितने भी फाइनल सेमेस्टर के छात्र हैं उनके लिए यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑनलाइन मोड्स पे एग्ज़ाम का टाइम टेबल रिलीज कर दिया गया है। तो उसी की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं कि टाइम टेबल कब से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा और कब ख़त्म होगा। तो वीडियो को पूरा देखें, चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट आए वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जो इनकी नोटिफिकेशन की डेट है 11 अगस्त 2020 को यूनिवर्सिटी के द्वारा रिलीज़ किया गया है। और जो इस इनका विषय है विश्वविद्यालय द्वारा विभिन्न डिप्लोमा नियमित रेगुलर या दोस्तों जो प्राइवेट छात्र हैं उनकी जो अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं 27 अगस्त से स्टार्ट होने वाली हैं, उसी की समय सारणी के रिलेटेड इनका जो विषय है। तो आप वीडियो को पूरा देखें, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं कि जो ट्रेड वाइज इनका टाइम टेबल है, कब कब एग्ज़ाम होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले हम ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के जो छात्र हैं उनके बारे में बताने वाले हैं कि उनकी टाइम टेबल क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों जो सिस्टम है सेमेस्टर पद्धति के छात्रों के लिए है और जो सेमेस्टर है सिक्स सेमेस्टर के छात्रों का एग्ज़ाम का है। जो पेपर में टाइमिंग मिलेगा दोस्तों दो घंटे का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का आपको टाइमिंग मिलेगा। और जो डेट्स हैं 27 अगस्त 2020 से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। पहला आप सब्जेक्ट देख सकते हैं दोस्तों व्हीकल इम्यूनिशन कंट्रोल का पेपर होगा। उसी प्रकार से सेकेंड पेपर दो दोस्तों एक सितंबर को चलेगा और थर्ड पेपर जो दोस्तों चार सितंबर 2020 को होगा, जो कि ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के छात्रों के लिए है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि फर्स्ट पेपर में जो स्टार्ट होगा उसके बाद दो तीन दिन का गैप मिलेगा सेकेंड पेपर के लिए, फिर थर्ड पेपर के लिए भी दो तीन दिन का गैप यूनिवर्सिटी के द्वारा रखा गया है। तो आप इस बीच में अपनी तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो अगला टाइम टेबल है सीमेंट टेक्नोलॉजी के छात्रों के लिए, तो पहला पेपर दोस्तों इनका भी 27 अगस्त से चलेगा और जो पहला पेपर है building material and quality control का पेपर है। उसी के प्रकार से दोस्तों जो अगला पेपर है एक सितंबर को होगा और जो अगला पेपर है दोस्तों चार सितंबर को होगा। इनमें भी दोस्तों सेम टाइमिंग है, लगभग हर पेपर में आपको दो घंटे का ही टाइम मिलेगा, जो कि ऑनलाइन होगा दोस्तों। तो आप घर बैठे इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे, जिसका मॉक टेस्ट यूनिवर्सिटी के द्वारा लिया जा रहा है। तो आप अपना प्रिपेयर हो जाएं कि किस प्रकार से आपको एग्ज़ाम देना है।
उसी के बाद दोस्तों केमिकल इंजीनियरिंग के जो छात्र हैं उनका पेपर दोस्तों 29 अगस्त 2020 से चलेगा, जो कि 5 सितंबर 2020 तक आपका एग्ज़ाम होगा। पहला पेपर जो दोस्तों दो घंटे का सभी का टाइम है और दोस्तों जो पहला पेपर है उनतीस अगस्त 2020 को स्टार्ट होगा, फिर एक दो दिन की गैप के बाद तीन सितंबर को होगा, फिर एक दो दिन गैप के बाद पाँच सितंबर को एग्ज़ाम होगा। लास्ट दोस्तों जो एग्ज़ाम है केमिकल रिएक्शन इंजीनियरिंग के रिलेटेड जो सब्जेक्ट्स हैं उनका एग्ज़ाम है। तो आप देख सकते हैं अपना जो आपका ट्रेड हो उस ट्रेड को आप दोस्तों ध्यान से देख लें कि उनका एग्ज़ाम कब और किस प्रकार से होगा। उसके बाद दोस्तों जो सिविल इंजीनियरिंग के छात्र हैं उनका भी पेपर उनतीस अगस्त 2020 को होगा, जो कि पहला सब्जेक्ट है पीएचई। उसके बाद दोस्तों दो तीन दिन गैप के बाद तीन सितंबर 2020 को पेपर होगा क्यूएससी। उसके बाद पाँच सितंबर को पेपर होगा। तो थर्ड पेपर है दोस्तों, तीन पेपर होगा जो फाइनल सेमेस्टर के छात्रों का एग्ज़ाम का टाइम टेबल यूनिवर्सिटी के द्वारा रिलीज़ किया गया है। उसके बाद दोस्तों जो कंप्यूटर साइंस के छात्र हैं उनका भी पेपर तीन पेपर है, जो कि 27 अगस्त 2020 से स्टार्ट होगा, एक सितंबर 2020 को अगला पेपर होगा। उसके बाद दोस्तों चार सितंबर 2020 को पेपर होगा। पहला पेपर दोस्तों computer graphic multimedia and animation के रिलेटेड है। फिर दूसरा पेपर दोस्तों do dot net technology का है। उसी प्रकार से दोस्तों जो डाटा माइनिंग एंड अदर जो सब्जेक्ट्स हैं आपके वो आपका है, आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो अगला ट्रेड है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के छात्रों का एग्ज़ाम है, जो कि उनतीस अगस्त 2020 से स्टार्ट होगा। फिर अगला पेपर तीन सितंबर 2020 को होगा। फिर अगला पेपर जो दोस्तों पाँच सितंबर 2020 को होगा। थ्री थ्री पेपर्स है दोस्तों, जो कि आपको ऑनलाइन मोड से एग्ज़ाम देना होगा। अगला जो ट्रेड है दोस्तों electronic and tele communication engineering के जो छात्र हैं उनका भी पेपर जो दोस्तों उनतीस अगस्त 2020 से स्टार्ट होगा। ये अगला पेपर उसके बाद दोस्तों एक सितंबर को होगा। उसके बाद दोस्तों पाँच सितंबर 2020 को होगा। कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक का पहला पेपर होगा। उसके बाद दोस्तों लास्ट पेपर जो है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग रिलेटेड सब्जेक्ट का है, जो छात्र इलेक्ट्रॉनिक एंड टेली कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के जो छात्र हैं। अब दोस्तों जो मेन ट्रेड है इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग के जो छात्र हैं उनका जो पेपर होगा उनतीस अगस्त 2020 से स्टार्ट होगा। इंजीनियरिंग कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट का पेपर होगा पहला पेपर। उसके बाद दोस्तों एक सितंबर 2020 को ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का पेपर होगा। उसके बाद दोस्तों तीन सितंबर 2020 को मेंटेनेंस एंड टेस्टिंग का पेपर होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका जो भी ट्रेड हो, आप उस टाइम टेबल को ध्यानपूर्वक देखें, समझें। अब दोस्तों मैकेनिकल इंजीनियरिंग के छात्रों के बारे में हम बताने वाले हैं। तो 27 अगस्त 2020 को पहला पेपर है, जो कि डिज़ाइन ऑफ मैकेनिक एलिमेंट का सब्जेक्ट है। उसके बाद दोस्तों अगला जो पेपर है एक सितंबर 2020 को होगा ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का। उसके बाद दोस्तों चार सितंबर 2020 को अगला पेपर, जो कि लास्ट पेपर है छात्रों का। अब दोस्तों जो माइन सर्वेइंग के छात्र हैं उनका भी पेपर 29 अगस्त 2020 से स्टार्ट होगा, जो कि इनका 7 सितंबर 2020 तक चलेगा। पहला पेपर माइन सर्वेइंग ड्राइविंग का है। उसके बाद दोस्तों लास्ट जो पेपर है सात सितंबर 2020 को चलेगा, माइन मैनेजमेंट एंड इकोनॉमिक्स का पेपर है दोस्तों। तो आप इस बीच में अपना एग्ज़ाम और जो टाइम टेबल है उसको ध्यानपूर्वक देखें, समझें। उसके बाद आपका जो एग्ज़ाम जिस डेट में है आप अपने घर पे बैठ के ही एग्ज़ाम देना है दोस्तों। ऑनलाइन मोड से जो भी आपने सर्वे फॉर्म को फिलअप करते समय सिस्टम, डेस्कटॉप, लैपटॉप जो भी आपने सेलेक्ट किया उससे आपको एग्ज़ाम देना होगा। अब दोस्तों जो माइनिंग एंड माइन सर्वेइंग के छात्र हैं उनका भी जो टाइम टेबल है 27 अगस्त 2020 को पहला पेपर है, एक सितंबर 2020 को अगला पेपर है, चार सितंबर 2020 को अगला पेपर है। तो दोस्तों इस बीच में आपको तीन पेपर देना है। तीनों पेपर आपकी जो टाइम टेबल है यूनिवर्सिटी के द्वारा देख सकते हैं कि दोस्तों जो टाइम टेबल है सत्ताईस को, फिर एक को, फिर चार को एग्ज़ाम आपका होगा। तो दोस्तों यह वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर ले। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।